Hi friends, welcome to my channel. आज हम VBAC के ऊपर अवसर पूछे जाने वाले सवाल पर डिस्कशन करेंगे। क्या है VBAC, वीबीएसी? VBAC मतलब vaginal birth after C section. C section के बाद, सिजेरियन के बाद हम normal delivery ट्राई करते हैं, उसको बोलते हैं VBAC. VBAC करने का क्या फ़ायदा है? पहला फ़ायदा यह है कि सर्जरी की कोई आवश्यकता नहीं है। सेकंड ये है कि हमारा रिकवरी जल्दी हो जाता है और कॉम्प्लिकेशन भी कम रहता है। हम जल्दी से नॉर्मल रूटीन में आ जाते हैं, हमारा ब्लड लॉस कम रहता है और इन्फेक्शन होने के चांसेस भी बहुत कम है। मेन advantage ये है कि आप बच्चे को जल्दी से डिलीवरी के बाद ब्रेस्ट फीड करवा सकते हैं। अगर आप फैमिली में ज़्यादा बच्चे प्लान कर रहे हैं तो आप VBAC ट्राई कर सकते हैं। VBAC के लिए वज़न बढ़ना एक समस्या है क्या? अगर आप VBAC अचीव कर रहे हो तो ज़्यादा वेट पुट ऑन नहीं करना है। मैंने अपने पूरे प्रेगनेंसी में आठ किलो वज़न बढ़ाया था और बेबी का वेट भी ज़्यादा होना मुश्किल हो जाएगा। किसे VBAC नहीं करना चाहिए? जिनका रिपोर्ट स्कैन का नॉर्मल नहीं है, अगर बीपी, थायराइड और ऐसा कोई भी अदर इश्यूज़ है तो उसे ट्राई नहीं करना चाहिए। दूसरा ये है कि जिसको प्लाजेंटा प्रीविया कंडीशन है उसे भी नहीं करना चाहिए। जिसका ब्रीच बेबी है, सर ऊपर और पैर नीचे हो, जिसका पेल्विक डिस्प्रपोर्शन है, जो पेशेंट्स के एक से ज़्यादा बेबी का कॉर्ड फंसा हुआ हो तो अलाउ नहीं करते हैं। कैसे हम VBAC friendly hospital ढूंढ सकते हैं कि ये हॉस्पिटल में हम VBAC कर सकते हैं या नहीं? सबसे पहले चेक करना है कि डॉक्टर ने पहले कोई VBAC कंडक्ट किया है या नहीं, वो हॉस्पिटल में सारी फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं। अगर इन केस इमरजेंसी में बच्चों को बच्चे को इमरजेंसी में आईसीयू में रखने के लिए और मदर को सीजेरियन करने का फैसिलिटी है कि नहीं, वो आपको ढूंढना है। डॉक्टर और पेशेंट कोई भी कंडीशन में रिस्क लेने के लिए रेडी है या नहीं, वो भी देखना ज़रूरी है। सबसे ख़ास ये देखना है कि क्या डॉक्टर एनकरेज कर रहे हैं कि normal delivery के लिए आप ट्राई करो, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर नेचुरल पेन नहीं आया तो डॉक्टर लेबर इंड्यूस करेंगे आर्टिफिशियल या नहीं, अगर आप VBAC के लिए ट्राई कर रहे हो तो। इंडिया में बहुत कम डॉक्टर्स लेबर इंड्यूस करते हैं अगर आपको नेचुरल पेन नहीं आया तो, और मेजॉरिटी डॉक्टर्स वेट करते हैं कि आपको स्पॉन्टेनियस नेचुरल पेन आए। इंडिया के बाहर रहते हैं तो वहाँ पे डॉक्टर्स लेबर इंड्यूस करते हैं।
मैंने क्या exercise और होम रेमेडीज़ किया था VBAC अचीव करने के लिए। थर्टी सिक्स वीक के बाद आप कच्चा पाइनएप्पल खा सकते हैं, कच्चा पपाया, सात से आठ खजूर खा सकते हैं। एक्यूप्रेशर पॉइंट प्रेस किया था लेबर इंड्यूस करने के लिए और मैंने कुछ एक्सरसाइजेस भी किए थे, वो मैं जल्दी जल्दी वीडियो अपलोड करने वाली हूँ, आप वहाँ पे देख सकते हो। वॉकिंग मैंने बहुत ही कम किया था क्योंकि वॉकिंग से आप बहुत टायर्ड हो जाते हो, तो मैंने एक्सरसाइजेस ही ज़्यादा किए थे। बर्थिंग बॉल exercise भी आप कर सकते हो। छत्तीस हफ्ते के बाद आपको गर्म खाना खाना है, जिससे जैसे कच्चा पाइनएप्पल, कच्चा पपाया, अजवाइन, जीरा, जिससे गर्मी पैदा हो। ठंडा फूड अवॉइड करना है चार हफ्ते के लिए। कब आपको हॉस्पिटल जाना है? अगर आपका वाटर ब्रेक हुआ हो या आपको ब्लीडिंग हो रहा है या आपको आपके पुराने स्कार या जहाँ पे आपका पहले सिजेरियन किया था वहाँ पे आपको पेन हो रहा है, अगर आपको कॉन्ट्रैक्शंस आ रहे हैं दस दस मिनट में, अगर आपके चालीस हफ्ते हो गए हैं और लेबर पेन नहीं आया है तो भी आपको हॉस्पिटल जाना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें नोटिफिकेशन के लिए। धन्यवाद।